Hey guys welcome back to my channel. So आज मैं आपके लिए बहुत ही इजी बहुत ही हेल्दी और बहुत ही टेस्टी रेसिपी लेके आई हूँ। आज हम बनाने वाले हैं साउथ इंडियन स्टाइल में carrot और बीन्स की सब्ज़ी, जिसको आप carrot और बीन पोरियल भी बोल सकते हो। साउथ इंडिया में ये राइस के साथ खाया जाता है। आप चाहें तो इसको चपाती के साथ भी खा सकते हो। बहुत ही इजी रेसिपी है गाइस और बहुत ही टेस्टी। अगर आपको साउथ इंडियन खाना खाना पसंद है, आपको नई चीज़ें ट्राई करना पसंद है तो ये रेसिपी आपके लिए है। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। सो, carrot और बीन्स का पोरियल बनाने के लिए हमें चाहिए एक कटोरी कटी हुई गाजर और एक कटी हुई बीन्स। सबसे पहले हम सूखे मसाले को रोस्ट करेंगे। यहाँ मैंने लिया है दो चम्मच नारियल का खोपरा का जो पाउडर होता है वो, करी पत्ता आठ से दस, पंद्रह से बीस लिए हैं मैंने मूंगफली और एक टेबलस्पून मैंने लिया है अक्खा धनिया। अब इसको हमें ड्राई रोस्ट करना है। गैस के फ्लेम को एकदम सिम पर रखना है और इसको रोस्ट करना है और कंटिन्यूसली इसको चलाते रहे ताकि ये जले नहीं। ये जो मसाले हैं गाइस, मूंगफली हो गया, धनिया हो गया, करी पत्ता हो गया, नारियल हो गया, ये साउथ इंडिया में बहुत ही कॉमन है और मोस्टली कुछ भी सब्ज़ी बनाते हैं या चटनी बनाते हैं या दाल बनाते हैं, कोई सी भी करी बनाते हैं तो उनमें ये गिरता ही है। और यही कारण है, यही रीज़न है कि साउथ इंडिया की सब्जियों का टेस्ट बहुत ही अलग आता है। सारे इंग्रेडिएंट्स को रोस्ट होने में गाइस एक से डेढ़ मिनट लगेगा। और इसमें आपको एक बात का ध्यान रखना है, गैस की फ्लेम को ना तो मीडियम पे करना है ना हाई पे, इसको आपको सिंपल ही रोस्ट करना है। इस चीज़ का आप ज़रूर ध्यान रखना। सो गाइस अभी आप देख सकते हो गोल्डन ब्राउन होने लग गया है कोकोनट अच्छे से और बहुत ही अच्छी खुशबू आने लगी है। थोड़ा सा इसका कलर और चेंज हो जाएगा, फिर इसको हम गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इसको साइड में निकाल के रख देंगे। अच्छे से रोस्ट हो गया है हमारा मसाला। इसको हमें साइड में रखना है और ये जब पूरा ठंडा हो जाएगा उसके बाद इसका हमें पाउडर बनाना है।
छौंक की तैयारी कर लेते हैं। एक कढ़ाई में मैंने लिया है एक बड़ा चम्मच मूंगफली का तेल। तेल गर्म होने के बाद इसमें डाल दे एक चौथाई छोटा चम्मच उड़द दाल, चार से पाँच करी पत्ता, आधा छोटा चम्मच राई के दाने और चुटकी भर हींग। एक चौथाई छोटा चम्मच डाल देंगे हल्दी पाउडर और उसके बाद इसमें हम डाल देंगे बारीक कटी हुई गाजर और बीन्स। बारीक इसलिए कट करना है ताकि ये जल्दी कुक हो जाए, क्योंकि गाजर को कुक होने में टाइम लगता है, बीन्स तो जल्दी ही कुक हो जाते हैं। अच्छे से इसको मिक्स कर लीजिए। मिक्स करने के बाद इसमें डाल देंगे हम आधी कटोरी पानी। पानी डालने के बाद गैस की फ्लेम को एकदम सिम पर कर दीजिए और ढक्कन लगा के इसको हमें कुक होने देना है जब तक कि पानी सूख ना जाए। बीच बीच में इसको आप चलाते रहे, चेक कर लीजिएगा ये तले पे ना चिपक जाए सब्ज़ी। इसको कुक होने में गाइस लगभग चार से पाँच मिनट लगेंगे, क्योंकि गाजर जो है उसको कुक होने में थोड़ा टाइम लगता है। सो पानी पूरी तरीके से सूख गया है, आप देख सकते हो, और 80% हमारी जो सब्ज़ी है वो कुक हो गई है। अब इसमें हम डालेंगे मसाले। पहले हमने सिर्फ हल्दी डाला था, अब बाकी के मसाले हम इसमें ऐड करेंगे। सबसे पहले इसमें हम डालेंगे लाल मिर्च पाउडर एक छोटा चम्मच, धनिया पाउडर एक छोटा चम्मच, अमचूर पाउडर आधा छोटा चम्मच। अब हम इसमें डाल देंगे सौंठ का पाउडर आधा छोटा चम्मच, सूखी अदरक जिसको बोलते हैं। नमक डाल देंगे स्वाद अनुसार। सारे मसाले हमारे आ चुके हैं। अब इसको हमें मिक्स करना है। अच्छे से मिक्स करने के बाद थोड़ा सा हम इसमें पानी ऐड कर देंगे, सिर्फ छींटे डालने हैं पानी के। सो गाइज़ आप देख सकते हैं सब्ज़ी हमारी रेडी हो गई है ऑलमोस्ट। जो ऑयल है वो साइड्स में निकल के आ गया है। और इस स्टेज पे हमने जो पहले मसाले रोस्ट किए थे उसका पाउडर हम ऐड करेंगे। पाउडर बनाने से पहले आपको ध्यान रखना है कि वो सारे मसाले जो हमने रोस्ट किए थे वो बिल्कुल ठंडे हो, उसके बाद ही आप पाउडर बनाएं। पाउडर डालने के बाद अच्छे से मिक्स कर लीजिए। जो मेन टेस्ट है गाइस, जो इसका स्वाद है वो इसी पाउडर से आता है। तो ये जो प्रोसेस मैंने आपको बताया वो आप ज़रूर फॉलो करिएगा, आपको सब्ज़ी बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाली है। सो carrot और बीन्स की सब्ज़ी, carrot और बीन्स का पोरियल हमारा रेडी हो चुका है। गर्मा गर्म इसको सर्व कीजिए और आप इसको एंजॉय कर सकते हैं राइस और रोटी के साथ।
ज़रूर ट्राई कीजिए ये रेसिपी और मुझे ज़रूर बताइएगा आपको ये रेसिपी कैसी लगी। और वीडियो पे लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलें और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर दीजिएगा गाइस। और इसी तरीके से मुझे सपोर्ट करते रहिए।